Children's Bible Club के साथ में जुड़कर Hebrew सीखने वाले आप सभी विश्वासियों को शलोम। पहला पतरस दूसरा अध्याय और उसके नौवें वचन में लिखा है, पर तुम एक चुना हुआ वंश और राजपदधारी याजकों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निज प्रजा हो, इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है, उसके गुण प्रकट करो। परमेश्वर का वचन हम विश्वासियों को याजक हैं इस प्रकार से कहता है। आज के दिन हम अपने इस प्रिय देश को क्या दे सकते हैं? याजकों वाली आशीष दे सकते हैं। जी हाँ, आज हम लोग सीखने वाले हैं कि परमेश्वर ने याजकों को क्या कहा था कि अपनी प्रजा को किस तरह से आशीष दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास।
आओ हम सीखें इब्रानी भाषा। जिन शब्दों में याजकों ने आशीष वचन कहने चाहिए, आज हम उन्हें देख रहे हैं। The words of priestly blessings. मैं इससे पहले अंग्रेजी में पढ़ लेता हूं। The Lord said to Moses, Tell Aaron and his sons, this is how you are to bless the Israelites. Say to them, The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. So they will put my name on the Israelites and I will bless them. इन्हीं को हम लोग Hindi में भी देख लेते हैं कि याजक किस रीति से या किन शब्दों में मंडली को आशीष वचन कहता है। यहोवा ने मूसा से कहा, हारून और उसके पुत्रों से कह कि तुम इज़राइलियों को इन वचनों से आशीर्वाद दिया करना। यहोवा तुझे आशीष दे और तेरी रक्षा करे। यहोवा तुझ पर अपने मुख का प्रकाश चमकाए और तुझ पर अनुग्रह करे। यहोवा अपना मुख तेरी ओर करे और तुझे शांति दे। इस रीति से मेरे नाम को इज़राइलियों पर रखें और मैं उन्हें आशीष दिया करूंगा। तो हम लोग गिनती की पुस्तक और उसके छठवें अध्याय के 24, 25 और 26वें वचन को मुख पाठ करने की कोशिश करेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। पर जहां तक इब्री पढ़ने का सवाल है, हम 22वें वचन से शुरू करके 27वें वचन तक आज अवश्य पढ़ेंगे। तो चलिए 22वें वचन से शुरू करते हैं। 22वां वचन, वा ई दाबेर याहवे। अब मैं इस शब्द पर बता दूं कि हम लोग तो इस शब्द को योध हे वाव हे को याहवे पढ़ लेते हैं, लेकिन यदि आपका कोई यहूदी मित्र होगा तो इस वचन को पढ़ते पढ़ते वो इस शब्द पर जब आएगा तो वो इसे अदोनाई पढ़ेगा। और वो इसीलिए है क्योंकि वे परमेश्वर के नाम को लेना भी एक भयानक बात समझते हैं या परमेश्वर के नाम का गलत उच्चारण न कर दें और कोई पाप न हो जाए करके। लेकिन मैं आपके विश्वास पर छोड़ता हूँ, पर मैं तो उस शब्द को बोलना चाहूँगा याहवे। एल मोशे ले मोर, तेईसवें वचन पर आते हैं। दाबेर एल आहारोन वे एल बाना लेमोर कोह ते बारखू एथ बेने इसराएल आमोर लाहेम। चलिए इन्हीं के Hindi अर्थ को भी हम लोग देख लेंगे। वाई दावेर और बोला याहवे यहोवा ने एल मोशे मूसा से लेमोर यह कहते हुए, दावेर की बोल एल अहारोन अहरोन से वे एल बाना और उसके पुत्रों से लेमोर यह कहते हुए को इस रीति से तेबारखू तुम आशीष देना एत बेने बेन या बेने पुत्र पुत्रों को इसराएल इज़राइल के आमोर कहना लखेम उनसे यह। Hindi में पढ़ लेते हैं पूरा वचन। और बोला यहोवा ने मूसा से यह कहते हुए कि बोल अहरोन से और उसके पुत्रों से यह कहते हुए, इस रीति से तुम आशीष देना पुत्रों को इज़राइल के और कहना उनसे यह। इब्री में भी पढ़ लेते हैं, आप भी प्रयत्न करिए। वाई दावेर याहवे एल मोशे लेमोर दावेर एल अहारोन वे एल बाना लेमोर कोह तेबारखु एत बेने इसराइल आमोर लाहेम। अगले वचन की तरफ बढ़ते हैं। 24, 25 और 26वां वचन जो है ये वास्तव में वो वाले वचन हैं जो आशीष के वचन हैं, और मैं चाहूँगा कि आप इन्हें Hindi में, इंग्लिश में और आपकी स्थानीय भाषा जो है राज की वो वाली, और साथ ही साथ इब्री में भी इस वचन को याद कर लें।
चलिए शुरू करते हैं चौबीसवें वचन का पहला शब्द। योध है नीचे दो बिंदु, फिर भी उच्चारण य नहीं है, ये है, और इसके बारे में मैंने पहले ही समझा चुका हूँ। फिर बाद में है वेत और आ की मात्रा, यानी ये वा रे के खा काफ है, और फिर फाइनल काफ है आ की मात्रा के साथ में, तो ये उच्चारण हो जाएगा ये वा रे के खा युध है वाव है, मात्राओं के साथ ये बनेगा याह वे। तीसरा शब्द है वे ईश में रेखा, वेत है, योध है, शिन, मेम, रेश और खाफ। उच्चारण है वे ईश में रेखा, ये बार एक खा याहवे वे ईश में रेखा। पच्चीसवें वचन पर आएंगे। याएर याहवे पानाव एलेका वे हुन्ने का। छब्बीसवां वचन। यिस्सा याहवे पानाव एलेका वेयासेम लेका शालोम। इनके Hindi शब्दों को जानने के लिए तैयार हो जाइए। ये बा रेखेखा तुझे आशीष दे याहवे यहोवा, वे ईश में रेखा और तेरी रक्षा करे। याएर चमकाए याहवे यहोवा, पानाव अपना मुख एलेका तुझ पर, वे होने का और अनुग्रह करे। ये सा उठाए याहवे यहोवा, पानाव अपना मुख एलेका तुझ पर, वे यासेम और दे लेका तुझे शलोम शांति। इन तीन वचनों को Hindi में तेजी से पढ़ लेते हैं। तुझे आशीष दे यहोवा और तेरी रक्षा करे। चमकाए यहोवा अपना मुख तुझ पर और अनुग्रह करे। उठाए यहोवा अपना मुख तुझ पर और दे तुझे शांति। लेकिन जब आप इसे याद करेंगे तो वास्तव में Hindi Bible ही उठा करके, क्योंकि Hindi में हम लोग कर्ता पहले बोल रहे हैं और उसकी क्रिया बाद में बोलते हैं। ये ज़्यादा आसानी से होगा। यानी हम इसे अगर Hindi में पढ़ते हैं तो पढ़ना होगा, यहोवा तुझे आशीष दे और तेरी रक्षा करे, इस रीति से। ये केवल शाब्दिक अर्थों को हम लोगों ने लिया है, इसलिए इस तरीके से पढ़े हैं। फिर भी चलिए इब्री में एक बार इन तीन वचनों को पढ़ लेते हैं। ये बार एक याहवे वे यिशमेरेखा याएर याहवे पानाव एलेका वे हुन्नेका यिस्सा याहवे पानाव एलेका वे आसेम लेका शलोम। इसके बाद में सत्ताईसवें वचन को भी देख लेंगे। और यहाँ है वेसामू एत शेमी अल बेने इस्राएल वा अनी आबारेखेम। इनके Hindi शब्दों को देख लेते हैं। वे सामू और इस रीति से एतशेमी मेरा नाम आल बेने पुत्रों पर, बेने यानी पुत्रों पर, आल यानी ऊपर पर रखना, और इस्राएल इज़राइल के वा अनी और मैं, अनी यानी मैं, आबारिखेम उन्हें आशीष दूँगा। Hindi में पढ़ते हैं इसे, और इस रीति से मेरा नाम पुत्रों पर रखना इज़राइल के, और मैं उन्हें आशीष दूँगा। एक बार इब्री में भी पढ़ लेते हैं इसे। वेसामु एत शेमी अल्बेने इसराइल वा अनी आबारेखेम।
हम आशा करते हैं कि आज की क्लास के द्वारा भी आपने Hebrew सीखने में मदद पाई है। लगातार जुड़े रहिएगा। शालोम।